जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Exam Made Easy और इस वीडियो में मैं बात करूंगा UPSC 2018 का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन। इसमें लगभग 20 प्रश्न देखेंगे और ये लगभग चार फेजेस में ये हो जाएगा, ठीक है। तो हम एक सीरीज देख रहे हैं जिसके तहत UPSC प्रीवियस ईयर के प्रश्न पत्र देख रहे हैं, जिसमें मैंने 2019 के सारे आ, आपको क्वेश्चंस करा दिए हैं, बता दिए हैं। और ये टारगेट मेरा अपना टैलेंट दिखाना नहीं है कि देखो इसका आंसर ऐसे होगा वैसे होगा, ये देखिए ऐसे करके आते, ये उद्देश्य नहीं है मेरा। मेरा उद्देश्य मात्र इतना है कि आप लोग क्वेश्चंस के परिचित हो, क्योंकि बुक उठा के नहीं देख पाते हो तो आपके पास कुछ ऐसे वीडियोज़ होने चाहिए जब भी मन करे आप देख लीजिए कि किस प्रकार से क्वेश्चंस जो है बन रहे हैं। सारी चीज़ें डिजिटल हो रही है तो मैं इस फॉर्मेट को जो है डिजिटल कर रहा हूँ। जो लोग पढ़ने से संबंध पढ़ सकते हैं तो वो डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में उनका लिंक दे दिया है मैंने, वहाँ से इन्हें आप देख सकते हो चाहो तो, ठीक है। लेकिन मैं बीच बीच में क्या करता हूँ, थोड़ी सी आपसे बातचीत करता जाता हूँ जिससे आप मोटिवेट हो जाते हो, कहीं ना कहीं पढ़ने के लिए प्रेरित हो जाते हो। क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं क्वेश्चंस को हल करने के लिए, उनके बारे में भी मैं बात करता रहता हूँ, है ना। तो चलिए फिर <clears throat> start करते हैं। पहला प्रश्न दिया गया है, विचार करना है कथनों पर। पहली लोकसभा में विपक्ष में सबसे बड़ा राजनीतिक दल स्वतंत्र पार्टी था, पहली लोकसभा में। दूसरा स्टेटमेंट है, लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष को सर्वप्रथम उन्नीस सौ उनहत्तर में मान्यता दी गई थी। तीसरा स्टेटमेंट है, लोकसभा में यदि किसी दल के न्यूनतम पिचहत्तर सदस्य ना हो तो उसके नेता को नेता प्रतिपक्ष के रूप में मान्यता नहीं मिल सकती है, ठीक है। तो ये प्रश्न जो है स्टडी वाला है, ठीक है। प्रतिपक्ष से संबंधित और पार्टियों से संबंधित यदि देखना है आपको चीज़ें, ये डायरेक्टली आपको मेंशन हो जाता है NCERT के अंदर, जो ट्वेल्थ क्लास की NCERT है राजनीतिक से जुड़ी हुई, ठीक है, भारत की राजनीतिक स्थिति ऐसे करके है, उसमें डायरेक्टली कौन सी पार्टी है और नेता प्रतिपक्ष सबसे पहले कब बनाया गया, ठीक है। ये तो नॉर्मली आपको जानकारी है ही है कि न्यूनतम कितने सदस्य होने चाहिए। हालांकि देखिए हल करने के लिए केवल आप तीसरा हटा दोगे ना, क्योंकि वन बाई कितना होता है, टेन होता है, तो वन बाई टेन के अनुसार कितने होने चाहिए, पाँच सौ पैंतालीस, यानी कि पचपन के आसपास सीट्स होनी चाहिए, ठीक है। अब इसमें पचहत्तर सदस्य दिए गए हैं तो ये अपने आप में गलत हो जाता है। तो तीसरा यदि हटा दोगे, ये हट गया, ये हट गया, ये हट गया, बचा क्या दूसरा, तो दूसरा आप लगा दीजिए। इस प्रकार से आपको आंसर्स कभी-कभी निकालने पड़ते हैं। और एंड में स्क्रीन पर या फिर डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में आपको जो ट्रिक्स मैं बताता हूँ UPSC प्री, प्री एग्जामिनेशन निकालने के लिए, वो ज़रूर देख लीजिएगा, बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा आपका, ठीक है। वो ये मान लीजिए कि एक कहते हैं ना, गुरु का एक कोई मंत्र होता है जो अपने स्टूडेंट को दे दे तो सक्सेस होने की जो चांसेस हैं वो पूर्णतः हो जाते हैं। तो बिल्कुल वही गुरु मंत्र है, मैंने सभी लोगों के लिए ऑनलाइन बना रखा है।
नेक्स्ट प्रश्न है, मरुस्थल क्षेत्रों में जलह्रास को रोकने के लिए निम्नलिखित में से कौन से पर्ण रूपांतरण होता है? देखिए जलह्रास को यानी कि मरुस्थल है कोई, मरुस्थल में क्या होता है, जल की मात्रा कम होती है, तो जल की हानि ना हो, पौधा जल की हानि ना हो, इस कारण से जो पत्ते हैं, पर्ण यानी पत्ते, वो किस चीज़ में रूपांतरित हो जाते हैं, है ना। ये आपने लगभग ये आपका NCERT में मिल जाता है, ठीक है, आ, साइंस वाली NCERT में ये मिल जाता है, और करंट अफेयर्स से भी जुड़ी हुई चीज़ें हैं तो करंट में भी आती रहती हैं। पहला स्टेटमेंट है, कठोर एवं मोम पर्ण में, कठोर जो पत्ते हो जाते हैं, मोमी जो पत्ते हो जाते हैं उसमें, लघु पर्ण में, छोटे पर्णों में, और पर्ण की जगह कांटे जो है उग जाते हैं। तो तीनों ही इसके ये, ये सही हैं, ठीक है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, करंट अफेयर्स पर थोड़ा सा फोकस करना पड़ेगा और NCERT से संबंधित चीज़ों को आपको जानकारी होनी चाहिए। एनएसएसओ के सत्तरवें चक्र द्वारा संचालित कृषक कुटुंबों की स्थिति आकलन सर्वेक्षण के अनुसार, देखिए करंट अफेयर्स से प्रश्न है ये, डायरेक्ट आपका किस में आया था, कुरुक्षेत्र से, ठीक है। एनएसएसओ का जो सत्तरवें चक्र जो एक तरह सर्वेक्षण था उसके बारे में डायरेक्ट दिया हुआ था, लेकिन इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, डीप पढ़ना पड़ेगा और एक नोट्स बनाना पड़ता है आपको, तब जाके चीज़ें याद होंगी, वो बार बार रिवीजन करने पड़ते हैं। या फिर मेरी कुछ ट्रिक्स हैं वो भी आप यूज कर सकते हो। राजस्थान में ग्रामीण कुटुंबों में कृषि कुटुंबों का प्रतिशत सर्वाधिक है। नेक्स्ट स्टेट स्टेटमेंट है, देश के कुल कृषि कुटुंबों में साठ प्रतिशत से कुछ अधिक ओबीसी के हैं। तीसरा स्टेटमेंट है, केरल में साठ प्रतिशत से कुछ अधिक कुछ कृषि कुटुंबों ने यह सूचना दी है कि उन्होंने अधिकतम आय गैर कृषि स्रोतों से प्राप्त की है। तो इसका तीनों ही स्टेटमेंट सही है। ये पढ़ने वाला है, जब आप योजना कुरुक्षेत्र पढ़ते हो तो उसमें से कितना आपने डीप पढ़ा है, कितना आपने नोट्स बनाया है, उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। करंट अफेयर्स। राष्ट्रीय हरित अधिकरण न्याय अधिकरण जो बोल एनजीटी बोल देते हैं, किस प्रकार केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड से भिन्न है? केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड है एक अलग है और हरित न्याय अधिकरण एक अलग है, इनमें अंतर क्या है आखिरकार? दोनों ही पर्यावरण से संबंधित चीज़ों को करते हैं, तो आ, देख लेते हैं। देखिए प्रश्नों की प्रकृति देखिए किस प्रकार से बन रहे हैं, किस प्रकार से जो संगठन हैं वो बार-बार आपके करंट अफेयर्स में आते हैं, उनसे प्रश्न पूछे जा रहे हैं, कंपेयर करके पूछे जा रहे हैं। इन चीज़ों पर ध्यान मत दीजिए, ठीक है। योजना कुरुक्षेत्र में मिलती हैं ये चीज़ें, याद आती हैं तो ठीक है। मैगजीन्स जो पढ़ते हैं लोग उसमें आ जाता है।
एनजीटी का गठन एक अधिनियम द्वारा किया गया है, जबकि केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का गठन सरकार के कार्यपालक आदेश से किया गया है। तो ये स्टेटमेंट क्या है? गलत है, ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट क्या है? एनजीटी पर्यावरणीय न्याय उपलब्ध कराता है और उच्चतर न्यायालयों में मुकदमों के भार को कम करने में सहायता करता है, बिल्कुल। जबकि पीसीसीबी झरनों और कुओं की सफाई को प्रोत्साहित करता है तथा देश में वायु की गुणवत्ता में सुधार लाने का लक्ष्य रखता है। तो ये बिल्कुल सही है दूसरा वाला, ठीक है। तो बी आंसर है इसका। ये डायरेक्ट दिए होते हैं आपके, योजना कुरुक्षेत्र पढ़ोगे ना, यदि उसकी आप जितना आप न्यूज़पेपर पर फोकस करते हो, अन्य मैगजीन पर करते हो, इतना यदि आपने योजना कुरुक्षेत्र पर कर लिया ना फोकस, ये प्रश्न वहीं से बनते हैं डायरेक्ट, ठीक है ना। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत की संसद किसी कानून विशेष को भारत के संविधान की नौवीं अनुसूची में डाल सकती है, बिल्कुल डाल सकती है। नहीं, देखिए हमने 2019 का पेपर देखा था, उसमें भी नौवीं अनुसूची से संबंधित प्रश्न आया था डायरेक्ट, इसमें भी आया है। दूसरा स्टेटमेंट है, नौवीं अनुसूची में डाले गए किसी कानून की वैधता का परीक्षण किसी न्यायालय द्वारा नहीं किया जा सकता है एवं उसके ऊपर कोई भी निर्णय नहीं किया जा सकता है। तो ये बिल्कुल गलत है। दूसरा, ऐसा नहीं है कि सारी चीज़ें उच्च एक तरह से इस नौवीं अनुसूची में डाल दिया तो कोई बाध्यता नहीं है किसी भी चीज़ की, मन चाहे जो करेंगे, ऐसा ऐसा नहीं है। बिल्कुल न्यायालय द्वारा इसे किया जा सकता है, ठीक है। स्टेटमेंट पहला, ओ सॉरी, ऑप्शन पहला इसका सही है। नेक्स्ट प्रश्न है, कभी-कभी समाचारों में रह आने वाले पद व्यापारी छूट दर, मर्चेंट डिस्काउंट रेट को निम्नलिखित में से कौन सा सबसे सही स्पष्ट करता है? देखिए UPSC के प्रश्न देखने से नींद आने लग जाती है, ये ध्यान में रखिएगा, बोर हो जाते हैं, क्योंकि जो लोग पढ़ाते हैं ना वो UPSC के प्रश्न नहीं पढ़ाते हैं, वो आपकी सुविधा के अनुसार बताते हैं चीज़ें, आपको इंटरेस्ट आए उसके आधार पर बताते हैं। UPSC का पेपर देखकर अच्छे अच्छों का इंटरेस्ट समाप्त हो जाता है IAS बनने का, ठीक है। IAS बनने की जो सोची है ना आप लोगों ने, प्रश्न पत्र जैसे ही देखते हो डाउन हो जाता है क्या कॉन्फिडेंस। लेकिन ये कॉन्फिडेंस डाउन क्यों है? क्योंकि आपने पढ़ा नहीं है ये चीज़ें, आपको पढ़नी पड़ेंगी, योजना कुरुक्षेत्र पढ़नी पड़ेंगी, डेली करंट पर ध्यान देना पड़ेगा, NCERT बिल्कुल रटनी पड़ेंगे अच्छे से। और वो कैसे पता पड़ेगा क्या पढ़ना है, ये पुराना प्रीवियस ईयर का प्रश्न पत्र देखोगे तब, ठीक है। जो नींद आ रही है उसे हटा दीजिए बिल्कुल। आंसर है इसका सी, यह बैंक द्वारा किसी व्यापारी पर अपने ग्राहकों के डेबिट कार्ड से भुगतान लेने पर लग, आ, लगाया जाने वाला शुल्क है, ठीक है, merchant discount rate. Current affairs का है ये। किसी देश के नाभिकीय पूर्तिकर्ता समूह ने आ, के सदस्य बनने के क्या परिणाम हैं, क्या होगा यदि नाभिकीय पूर्तिकर्ता समूह का जो है सदस्य हो जाएगा तो कोई व्यक्ति। इसकी पहुंच नवीनतम और सबसे कुशल परमाणु प्रौद्योगिकी तक हो जाएगी, बिल्कुल ये सही है। यह स्वयं स्वयमेव नाभिकीय यानी कि खुद ही नाभिकीय आयुध अप्रसार संधि N G T N P T का सदस्य बन जाता है, तो ये गलत है, ये स्वयं नहीं बनता, उसकी एक प्रक्रिया है उसके तहत, ठीक है। ये करंट अफेयर्स है, करंट अफेयर्स से जुड़ा हुआ है। अभी इस साल नहीं चला, इस वजह से प्रश्न नहीं बनेगा, चले गया तो फिर से कुछ ना कुछ रूप में बन सकता है, ठीक है। अप्रवासी सत्ता, अप्रवासी सत्वों द्वारा दी जाने वाली दी जा रही ऑनलाइन विज्ञापन सेवाओं पर भारत द्वारा आठ प्रतिशत समकरण कर लगाए जाने के निर्णय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, कौन सा सही है ये बताना है। पहला स्टेटमेंट है आयकर अधिनियम के भाग के रूप में लागू किया गया है, गलत है। भारत में विज्ञापन सेवाएं देने वाले अप्रवासी सत्व अपने गृह देश में दोहरे कराधान से बचाव समझौते के अंतर्गत टैक्स क्रेडिट का दावा कर सकते हैं, ये भी गलत है। देखिए ये जो दिया गया है ये आपका इकोनॉमी से संबंधित है, है ना। इकोनॉमी से कर जहाँ पर भी आ जाए इकोनॉमी से संबंधित हो जाता है। और इसके लिए आपको क्या पढ़ना पड़ेगा, आर्थिक सर्वेक्षण, बजट और करंट अफेयर्स में जो चीज़ें चलती हैं वो आपको कवर करनी पड़ेंगी। तो अभी मान के चलिए आपको समझ में नहीं आ रहा, घबराने की ज़रूरत नहीं है, अभी ज़रूरत भी नहीं है इसे समझने की। ये करंट अफेयर्स के कुछ प्रश्न हैं। प्रश्नों की प्रकृति देखिए, मैं जो समझाने का प्रयास कर रहा हूँ कि प्रश्न बनते कैसे हैं वो समझा रहा हूँ मैं। यहाँ पर आंसर इस वजह से दे रखा हूँ, दे रखा है कि इसका आंसर भी ठीक है, देख लीजिए आप साथ साथ, लेकिन आंसर देखना उतना इम्पोर्टेंट नहीं है जितना प्रश्न देखना। प्रश्न देखिए, प्रश्न के लिए मैं बना रहा हूँ ये वीडियोज़, आंसर बताने के लिए नहीं बता रहा हूँ। आंसर तो आप कहीं पर भी इंटरनेट पर सर्च कर लीजिए, मिल जाएंगे आपको, ठीक है। प्रश्नों की प्रकृति देखिए बार बार, प्रश्न भी मिलेंगे, मिलेंगे क्यों नहीं, प्रश्न भी मिलेंगे, लेकिन मैं जो आपको जोर देकर बता रहा हूँ कि देखिए इन पर ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, तो ध्यान देना होगा थोड़ा सा। राजकोषीय दायित्व और बजट प्रबंधन समीक्षा समिति के प्रतिवेदन में सिफारिश की गई है कि वर्ष 2023 तक केंद्र एवं राज्य सरकारों को मिलाकर ऋण जीडीपी अनुपात साठ प्रतिशत रखा जाए, जिसमें केंद्र सरकार के लिए यह चालीस प्रतिशत और राज्य सरकारों के लिए बीस प्रतिशत हो। दूसरा स्टेटमेंट है, राज्य सरकारों के जीडीपी के उनचास प्रतिशत की तुलना में केंद्र सरकार के जीडीपी के लिए जीडीपी का इक्कीस प्रतिशत घरेलू देयताएँ हैं। तीसरा स्टेटमेंट है, भारत के संविधान के अनुसार यदि किसी राज्य के पास केंद्र सरकार की बकाया देयताएँ हैं तो उसे कोई भी ऋण लेने से पहले केंद्र सरकार से सहमति लेना अनिवार्य है। तो इसका आंसर जो है वो सी है, पहला और तीसरा सही है, लेकिन प्रकृति आप देखोगे प्रश्न की तो ये डायरेक्ट कहाँ से पूछ लिया गया है, आर्थिक समीक्षा से, ठीक है, बजट से। इस प्रकार से बजट और आर्थिक समीक्षा पढ़नी पड़ती है। निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। पहला स्टेटमेंट है, पिछले पाँच वर्षों में आयातित खाद्य तेलों की मात्रा खाद्य तेलों के घरेलू उत्पादन से अधिक रही है। इस प्रकार का लगभग लगभग प्रश्न उन्नीस में भी हमने देखा था, है ना, तो ये बिल्कुल सही है। दूसरा स्टेटमेंट है, सरकार विशेष स्थिति के तौर पर सभी आयातित खाद्य तेलों पर किसी प्रकार का सीमा शुल्क नहीं लगाती है। ये गलत है, किसी प्रकार का क्यों नहीं लगाती है, लगाती है। उन्होंने, नेक्स्ट प्रश्न है, उन्होंने मेजनी, गैरीबाल्डी, गैरीबाल्डी, शिवाजी, श्री कृष्ण की जीवनी लिखी। वे अमेरिका में कुछ समय के लिए रहे तथा वे केंद्रीय सभा के सदस्य भी निर्वाचित हुए थे। वे कौन थे? वे थे लाला लाजपत राय। देखिए इस, इस, इस वजह से मैंने जीवनी के जो वीडियो बनाऊंगा वो इस कारण से बनाऊंगा। नॉर्मल सी कुछ चीज़ें हैं जो दे दिया गया और प्रश्न ऐसे बना दिया गया। देखिए लाला लाजपत राय से, अब ये इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ी सी जीवनी इन लोगों की पढ़नी पड़ेंगी एक एक करके। तो मैं डेफिनेटली सभी लोगों की धीरे धीरे जीवनी आपको बताऊंगा एक एक करके, जो भी करंट अफेयर्स में आया करेंगे उनसे रिलेटेड, है ना। निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। कार्ड का प्रयोग नागरिकता या अधिवास के प्रमाण के रूप में किया जा सकता है। दूसरा स्टेटमेंट है, एक बार जारी करने के पश्चात इसे निर्गत करने वाला प्राधिकरण आधार संख्या को निष्क्रिय या लुप्त नहीं कर सकता है। तो दोनों ही इसके गलत हैं, ठीक है। ये क्या है, ये आपका करंट अफेयर्स से जुड़ा हुआ है। निम्नलिखित में से कौन से मानव क्रियाकलापों के कारण हाल में बहुत अधिक संकुचित हो गया है, सूखा सूख गया है? अराल सागर, काला सागर, बैकाल झील। तो इसका आंसर है अराल सागर, ठीक है।
ये ये क्या है, ये क्यों आया है प्रश्न? क्योंकि करंट अफेयर्स में चला होगा 2018-17 में, इस वजह से ये दे दिया। इसके लिए ये थोड़ा ना कि आप बार बार आप पढ़ रहे हो, आप पढ़ने तो है ही हैं सारी चीज़ें जो करंट अफेयर्स में एक साल के अंदर चली हैं वो देखना है आपको, ठीक है। विधि का नियम सूचकांक को निम्नलिखित में से किसके द्वारा जारी किया जाता है? देखिए इस प्रकार के सूचकांक जो हैं बहुत आ रहे हैं, हर साल एक प्रश्न आता है, इन पर ध्यान देना है आपको। विश्व न्याय परियोजना द्वारा ये जारी किया जाता है, ठीक है। करंट अफेयर्स में रहते हैं ये सारी चीज़ें, इस वजह से आ जाता है। निम्नलिखित में से कौन भारत के सभी एटीएम को जोड़ता है? कौन जोड़ता है? भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम, national payment corporation of India. देखिए एटीएम में से पैसे निकालते हैं, पैसे निकालते हैं, लेकिन जानकारी होनी चाहिए उससे रिलेटेड, है ना। ये है, ये है UPSC, जो आपको चारों तरफ ध्यान रखना पड़ता है और डीप ध्यान रखना पड़ता है, ध्यान पर ध्यान रखना पड़ता है, बार बार लिखना पड़ता है आपको, रिवीजन करना पड़ता है। कोई भी योजना परियोजना है कहीं पर लिखी हुई दिखाई दे गई आपको किसी दीवार पर, घर पर आके उसके बारे में सर्च कीजिए, एक नोट्स बनाइए उसका अच्छा सा, उसे बार बार रिवीजन करिए, तब जाके चीज़ें याद होंगी, UPSC तक पहुंच बनेगी आप लोगों की। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूंजी पर्याप्तता अनुपात CAR वह राशि है जिसके बैंकों को, जिसे बैंकों को अपनी निधियों के रूप में रखना होता है, अपने पास रखना होता है, यानी जिससे वे यदि खाता धारकों देयताओं द्वारा देयताओं का भुगतान नहीं करने से कोई हानि होती है तो उसका प्रतिकार कर सके, ठीक है, यानी कि उसे दे सके। तो बिल्कुल ये सही है, ये एक ऐसी राशि है जो बैंकों को अपने पास में रखनी होती है, एक मिनिमम राशि, जिससे बाई चांस बैंक में कोई प्रॉब्लम आ जाए तो जो भी लोग का पैसा है वो वापस किया जा सके। दूसरा स्टेटमेंट है CAR का निर्धारण प्रत्येक बैंक द्वारा अलग अलग किया जाता है। नहीं, ये अलग अलग नहीं किया जाता, ये आपका RBI से करती है, ठीक है। तो ये क्या है, बैंकों से रिलेटेड क्वेश्चन है और 2017-18 में आप सभी को पता है बैंक से रिलेटेड कितना बड़ा जो है माहौल बना था, इस वजह से प्रश्न पूछ लिया गया। बैंकों से संबंधित हमेशा प्रश्न आते हैं, ठीक है। आप बैंक जाते हो, पैसे निकालने में आपका आवागमन होता रहता है, कुछ ना कुछ चीज़ें चलती रहती हैं करंट अफेयर्स में, इस वजह से बन जाते हैं प्रश्न, है ना। नेक्स्ट प्रश्न ये है, आप देख लीजिए, पहचान प्लेटफॉर्म आधार खुला open application programming interface API उपलब्ध कराता है, इसका क्या अभिप्राय है? ठीक है, प्ले पहचान प्लेटफॉर्म आधार खुला ओपन एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस उपलब्ध कराता है, इसका अभिप्राय क्या है?
इसे किसी भी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण के साथ एकीकृत किया जा सकता है, पहला स्टेटमेंट है। दूसरा स्टेटमेंट है आयरिस परितारित का, आयरिस का प्रयोग कर ऑनलाइन प्रमाणीकरण संभव है, ठीक है। तो इससे रिलेटेड मैंने ये तो प्रश्न हुए नॉर्मल, मैंने ट्रिक्स भी बताई हुई हैं, ठीक है। ट्रिक्स का वीडियो जरूर देखिएगा, एंड में स्क्रीन पर जब आएगा, ठीक है। दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं। तो ये क्या है, ये ये आपके करंट अफेयर्स में जुड़े हुए चीज़ें हैं। योजना, कुरुक्षेत्र, मंथली मैगजीन जो पढ़ते हो आप, विज्ञान प्रगति, इनमें से आते रहते हैं। सरकारी न्यूज़ चैनल जो हैं, सरकारी न्यूज़ चैनल कौन सा देखना है आपको, या तो डीडी न्यूज़ देखिए शाम को जो न्यूज़ आती है, या फिर आप राज्यसभा चैनल, ठीक है। बाकी के सब छोड़ दीजिए, बेकार की चीज़ें हैं। बिल्कुल हाल में देखिए क्या कैसे दिया है, निम्नलिखित में से किन देशों में लाखों लोग या तो भयंकर अकाल और कुपोषण हैं, प्रभावित हुए हैं, या उनकी युद्ध संजातीय संघर्ष के चलते उत्पन्न भुखमरी के कारण मृत्यु हो गई है। वो देश कौन कौन से हैं भैया? यमन और दक्षिणी सूडान, ठीक है। इनका हाल ही में, बिल्कुल हाल का मतलब ये होता है कि दो से तीन चार साल, ये होता है कहने का तात्पर्य, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि आपको चार साल का रटना है सारी चीज़ें, नहीं, एक साल की ही करनी है, उसमें बार बार ये न्यूज़ में आती रहती हैं, है ना। वुड डिस्पैच के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? वुड डिस्पैच कहाँ पर है? हिस्ट्री से संबंधित है। स्टेटमेंट पहला है, सहायता अनुदान व्यवस्था शुरू की गई थी वुड डिस्पैच के द्वारा। दूसरा स्टेटमेंट है, विश्वविद्यालयों की स्थापना की सिफारिश की गई थी इसके द्वारा। तीसरा स्टेटमेंट है, शिक्षा के सभी स्तरों पर शिक्षण माध्यम के रूप में अंग्रेजी की सिफारिश की गई थी। तो आंसर क्या है इसका? पहला और दूसरा, ए आंसर है, पहला और दूसरा, ठीक है। विश्वविद्यालयों की स्थापना की सिफारिश की गई थी, लेकिन इंग्लिश की सिफारिश नहीं करी गई थी इसके द्वारा, ठीक है। हाँ, तो इस प्रकार से करंट अफेयर्स में चीज़ें चलती हैं, उसके आधार पर आपको नोट्स बनाने होते हैं, चाहे वो हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, ज्योग्राफी हो, कुछ भी हो, ठीक है। भारत के की संसद के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी संसदीय समिति इसकी समीक्षा करती है और सदन को सूचित करती है कि वो कि जो विनिमय, नियम, उपनियम, उपविधि आदि बनाने की शक्तियां संविधान द्वारा प्रदत्त हैं या सदन द्वारा प्रायोजित हैं, प्रत्यायोजित हैं, प्रत्यायोजित यानी कि प्रदान की गई हैं।
उनका कार्यपालिका द्वारा इन प्रत्यायोजनों डेलीगेशंस की परिधि के भीतर उचित प्रयोग हो रहा है। कौन करता है? अधीनस्थ विधान संसदीय समिति। तो संसदीय समिति के बारे में भी आपको जानकारियाँ होनी चाहिए, पॉलिटी का है, लेकिन सभी संसदीय समितियाँ पढ़नी है आपको, नहीं पढ़नी होती हैं, पढ़नी तो सारी हैं, लेकिन याद कौन सी करनी होती हैं जो आपकी एक साल में करंट अफेयर्स में चली हैं। और एक साल का करंट अफेयर्स क्या हो सकता है, यदि आपको डेली न्यूज़पेपर हुआ, मैगजीन्स हुई, न्यूज़पेपर हुए, न्यूज़ चैनल हुए जो सरकारी वाले हैं, उन पर फोकस करना पड़ेगा। और जैसे जैसे चीज़ें आती हैं उनके अनुसार जो है आपको नोट्स बनाने पड़ते हैं, तब जाके ये चीज़ें याद होती हैं। ठीक है, तो इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। एंड में स्क्रीन पर वीडियो आ रहे हैं, देख लीजिए उन्हें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।